डियर स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों को बताया था पिछला वीडियो में हमारे आलोक धनवा ने जो पतंग लिखी है, इसका पूरा का पूरा चैप्टर को मैं अपने लैंग्वेज में आप लोगों को बताया था, एकदम साधारण लैंग्वेज में। अगर आप लोगों ने देख चुके हैं उस वीडियो को, तो आज जो मैं आपको Objective question बताने वाला हूं, सारा क्वेश्चन आप इजीली से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, पर शर्त है आपको वो चैप्टर को बेहतर तरीके से, वो लेक्चर को बेहतर तरीके से आप लोगों को देखना है। तो इसी तरह से अगर आप लोग चाहते हैं सर हमें Class 12 में बेहतर तरीके से तैयारी करना है, तो आपको प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। आप जैसे ही Missile Classes के ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे, आपके सामने इस तरह से बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल होगी। उनमें से आपको आपकी आंखें बाज की तरह होनी चाहिए और आपका फोकस होना चाहिए फाउंडेशन कोर्स पे। यहाँ पे आर्ट्स का फाउंडेशन कोर्स में थ्री डबल नाइन रुपीज में आपका आर्ट्स का ऑल सब्जेक्ट का बेहतर तरीके से आप लोगों को यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है, जहाँ पे सुबह और शाम दोनों टाइम ऑनलाइन क्लास चल रही है। लेट ना करें, बेहतर तरीके से तैयारी करने के लिए डाउनलोड करके इस कोर्स को जरूर ज्वाइन करें। कोई भी दिक्कत होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेक्निकल टीम के व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, उस व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से आप लोग हमारे टीम के साथ और बातचीत कर सकते हैं। तो चलिए मेरे दोस्त, मैं आप लोगों को लेके चलता हूं आज का हमारा Objective question। एक एक क्वेश्चन को हम लोग बेहतर तरीके से देखेंगे और एग्जाम में इसी तरह से आपके पेपर में क्वेश्चन आएंगे।
करते हैं।
Objective question को जाने से पहले मैं बता देना चाहता हूं कि अगर आप में से कोई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो चाहते हैं कि सर हम सभी को इसका तो नोट्स चाहिए, आप लोगों को मैं फ्री में तो क्लासेस इस यूट्यूब चैनल पर दे ही रहा हूं। अगर आप चाहते हैं सर इसका नोट्स चाहिए, पूरा बुक का मुझे नोट्स चाहिए, सॉल्यूशन चाहिए, तो आप लोगों को प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को डाउनलोड कर लेना होगा। आप जैसे प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने इस तरह से एक कोर्स दिखेगी। इस तरह से आपके सामने एक एलडीसी का कोर्स दिखेगा जिसका फी एक वन फोर नाइन है। आप एक सौ उनचास रुपया में, एक सौ उनचास रुपया में आप पूरा का पूरा एलडीसी का पेपर टू का पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव और थ्योरी लेक्चर दोनों नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। एक सौ उनचास रुपए, ज्यादा पे नहीं करना है। एक सौ उनचास रुपया पूरा कंप्लीटली नोट्स आपको यहाँ पे अवेलेबल है, आप जाके ले सकते हैं। ठीक है, चलिए बाकी हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहिए, आपको प्रतिदिन यहाँ पे फ्री क्लास दिए जाएंगे। पहला क्वेश्चन पे आते हैं सर, हमारे जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन पूछा गया हम सभी से कि बच्चों की नजर में संसार की सबसे हल्की और रंगीन चीज क्या है। अब मैंने बताया था मेरे भाई, अगर इस दुनिया में कोई हल्की चीज है जो सबसे हल्का चीज है आलोक धनवा के अनुसार, वो कहता है पतंग है, जो एक कमान को लेकर ऊपर ऊंचाई तक उड़ती है। ठीक है, तो बोल सकते हो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी हमारा, एसी इसका राइट आंसर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है कि शरद ऋतु किससे पार करके आई। अब स्टोरी को अगर पढ़े होंगे तब सभी को अच्छी तरह से मैंने समझाया था कि जो हमारे शरद ऋतु है, शरद ऋतु का मतलब ठंडी के मौसम, किसे पार करते हुए आई, तो पुलों को पार करते हुए आई। टारगेट बनाइए दिन से कि इस बार जैसे 95% या 90% मार्क्स इजीली से इस पेपर में आ जाए, पहले से टारगेट बना के रखिएगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, बच्चे पतंग के साथ क्या उड़ाने की कोशिश करते हैं। बच्चे जो है पतंग के साथ क्या उड़ाने की कोशिश करते हैं, बताइए मेरे भाई। बच्चे पतंग के साथ क्या उड़ाने की कोशिश करता है, यहाँ पे पूछा गया है।
ठीक है, तो बच्चे जो है पतंग के साथ धनुषकार बांस की सबसे पतली कमान को भी उड़ाना चाहेंगे, क्योंकि अब जो हमारे पतंग होती है वो पतंग बिल्कुल एक धनुष के आकार की एक कमानी होती है, बांस का बना हुआ, उसको भी हम लोग पतंग के साथ उड़ा देते हैं। सिर्फ पतंग के साथ हम लोग कागज को नहीं उड़ाते, बल्कि एक बांस की लकड़ी छोटे से कमानी होती है उसको भी हम लोग उड़ा देते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बनते हैं सर। अगला जो हमारे प्रश्न आते हैं एग्जाम में, क्वेश्चन पूछा जाता है कि पतंग उड़ाने के साथ बच्चे हर्ष ध्वनि कैसे व्यक्त करते हैं? तो बताएंगे सर तितलियों जैसा। यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट है, तितलियों जैसा होगा, ठीक है, थोड़ा सा मिसप्रिंट है, इसको देख लीजिएगा। इसका आंसर होगा तितलियों जैसा। ऑप्शन नंबर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगी बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि पतंग को आसानी से उड़ाने के लिए आकाश कैसा बन जाता है? पतंग जो है शरद ऋतु जैसे हमारे पास आती है, ठंडी के मौसम जैसे आती है, बच्चों के पतंग को देख कर हमारे शरद ऋतु में आसमान जो है काफी कोमल सा लगती है, जैसे लगता है कपास की स्पंज की तरह। ऐसे हमारे जो है शरद ऋतु आसमान को छाया बना करके रखती है, ताकि बच्चे ज्यादा से ज्यादा बच्चे पतंग को उड़ा सके। तो आकाश कैसे बन जाता है? तो बताएंगे सर बिल्कुल एकदम कोमल जैसा। क्या है? कोमल जैसा। ऑप्शन नंबर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। अगला जो क्वेश्चन है, साइकिल की घंटी से बच्चे का क्या इशारा है? बताइए भाई। मैंने अभी जस्ट बताया बचपना का, अगर आप लोगों को पता होगा, इस सब स्टोरी मैंने ऑलरेडी मैं बता चुका हूं आप लोगों को पिछला वीडियो में। अगर नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल आप लोग अभी बंद करें और उसके बाद आप लोग लेक्चर को देखने की कोशिश करें, ठीक है। तो साइकिल की घंटी से बचने के लिए बच्चे क्या इशारा करते हैं? तो बताएंगे मेरे दोस्तों, बच्चे इशारा करते हैं, एक दूसरे को बुलाते हैं, और राजू आजा भाई, चलो पतंग उड़ाएंगे, ए समा आ जाओ, ए सम्मी आ जाओ, ए महमूद, हमीद, सीता, गीता, सब तुम आ जाओ। साइकिल के घंटी को बजा करके हम लोग इशारा करते हैं, है ना। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। कविता में लाल सवेरा की तुलना किससे की गई है? कविता में लाल सवेरा की तुलना किससे की गई है? खरगोश की आंख। ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगी, खरगोश की आंख। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा भाई? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगी। पतंग किसकी सुप्रसिद्ध का, काव्य रचना है? पतंग एक्चुअली लिखा किसने? स्टार्टिंग मैंने बताया, अभी क्लास के स्टार्टिंग में बताया कि पतंग लिखने वाले कौन थे भाई। जो हमारे पतंग लिखने वाला था वो याद रखिएगा, पतंग लिखने वाले कौन थे? तो बताएंगे सर हमारा आलोक धनवा जी। क्या है? आलोक धनवा जी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कविता में किस महीने के बीतने पर तेज बूंदों के बरसने के समय समाप्त होने की बात कही गई है? तो भादर महीने के बाद कहता है, भादर से पहले जबरदस्त बारिश होती है, भादर से पहले जबरदस्त बारिश होती है, और भादर जो हमारे बारिश के मौसम को पार करके ही हमारे भादर की महीना आती है, और भादर के महीना को पार करके हमारा शीत ऋतु आती है, है ना। शीतल मतलब ठंडी के मौसम आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर, पतंग उड़ाने उड़ाते हुए बच्चों को कहां से गिराने का डर है? बच्चे जब पतंग उड़ाते हैं तो बच्चों को गिरने का डर होता है कि कहीं मैं यहां से गिर ना जाऊं, तो कहां से? छत पर से गिर ना जाऊं।
कहां से? छत पर से मैं गिर ना जाऊं। क्या होगी भाई? छत पर से मैं गिर ना जाऊं। ठीक है, सारा क्वेश्चन एकदम सरल है। सरल उन्हीं को लगेगी जिसने सबसे पहले थ्योरी लेक्चर को समझे। थ्योरी लेक्चर अगर आप नहीं समझे तो रट्टा लगा लगा के थक जाओगे, फिर भी आप इसका आंसर नहीं कर पाओगे। इसलिए चैप्टर को समझना बहुत जरूरी है। मैंने पिछला वीडियो में पहले मैं आप लोगों को चैप्टर को समझाता हूं, फिर मैं आप लोगों को Objective question बताता हूं। तो पहले चैप्टर को समझने की कोशिश करें। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। आलोक धन्वा का जन्म कब हुई? मैंने जस्ट अभी बताया कि आलोक धन्वा का जन्म जो होती है मुंगेर जिले में इसका जन्म हुआ था, बिहार में। कब हुआ था भाई? तो 1948 को। कब हुआ था? 1948। ऑप्शन नंबर हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगी ए। क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, आते हैं सर, आलोक धन्वा का जन्म कहाँ हुआ? जो हमारे आलोक धन्वा है उसका जन्म बिहार में हुआ था। बिहार का कौन से जिले में? तो बताएंगे सर बिहार के मुंगेर जिले में आलोक धन्वा का जन्म होती है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर, आलोक धन्वा का एकमात्र काव्य संग्रह प्रकाशन कब हुआ था? तो बताएंगे उन्नीस में। कब हुआ था? उन्नीस अगला क्वेश्चन पे आते हैं, आलोक धन्वा ने काव्य मंडल मंडलियों का संचालन कहाँ किया? तो बताएंगे सर जमशेदपुर में। कहाँ पे? जमशेदपुर में। किसका? तो याद रखिएगा मंडलियों का संचालन कहाँ किया था? तो बताएंगे जमशेदपुर में। आलोक धन्वा की पहली कविता कौन सी थी? बताइए। आलोक धन्वा का, आलोक धन्वा ने तो बहुत सारी रचनाएं लिखी, जैसे जनता का आदमी है ना, एक कविता, बहुत सारे लिखी है, निशा निमंत्रण। तो यहाँ पे पूछा गया है उनकी पहली कविता क्या थी? तो जनता का आदमी। क्या आ जाएगा? जनता का आदमी। नमक भी लिखा है आलोक धन्वा ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, जनता का आदमी का प्रकाशन कब हुआ? जनता के आदमी को हमारे राइटर ने लिखा है जिसका नाम था आलोक धन्वा ने उन्नीस सौ बहत्तर में। कब लिखा है? उन्नीस सौ बहत्तर में। ऑप्शन नंबर हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगी बी। क्या हो जाएगा भाई? बी इसका राइट आंसर हो जाएगी। कविता के अनुसार लाल बाल सुलभ इच्छाएं किसके समान है? तो बताएंगे सर पतंग के समान है। किसके समान है? पतंग के समान। एकदम सरल भाषा में, एकदम आसान आसान भाषा में समझने की कोशिश करें। और टारगेट मैं फिर से कह रहा हूं, खुद से टारगेट बनाइए, सारा फ्रेंड वगैरह को एक तरफ रखिए, अपने लाइफ को बनाइए पहले। फ्यूचर बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त। आज के जमाने में पैसे से सब कुछ मिल जाती है, बस इतना याद रखिएगा। हाँ, पैसे से प्यार को भी खरीदा जा सकता है। पैसा होना चाहिए बस आपके पास। पैसा है तो दुनिया आपके पास है, पैसा नहीं है तब आपका अपना भी पराया हो जाएगी। इसलिए पैसा के पीछे भागने की कोशिश करें। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, कवि के अनुसार बच्चों की उमंगें कैसी है? तो बच्चों की उमंगें रंग बिरंगी जैसी है। क्या है? रंग बिरंगी जैसी है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आलोक धन्वा की एकमात्र काव्य संग्रह का नाम क्या है? आलोक धन्वा का एकमात्र काव्य संग्रह का अगर नाम पूछे तो रो, दुनिया रोज बनती है। क्या बोलेंगे दोस्त? तो बताएंगे दुनिया रोज बनती है। क्या बोलेंगे मेरे भाई? दुनिया रोज बनती है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगी। बच्चों का संसार किसके समान बहुरंगी और नाजुक होता है? तो तितलियों के समान। किसके समान? तितलियों के समान।
ठीक है, बताए भाई समझ में आ रहा है? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी हमारा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर, पतंग उड़ाते हुए बच्चे कैसे होते हैं? पतंग उड़ाते हुए बच्चे कैसे होते हैं? निडर और निर्भक, मतलब उनको डर नहीं लगता है कि पतंग मैं उड़ा रहा हूं, अगर मैं कहीं गिर जाऊं तो उनको थोड़ा सा भी डर नहीं लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 22, बच्चों को खतरे से कौन बचाता है? उनकी साहस बचाती है। बच्चे को खतरे से कौन बचाती है? तो बताएंगे उनके शारीरिक संगीत। ऑप्शन नंबर हमारा सी इसका राइट आंसर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि बच्चे कब चिंता मुक्त हो जाते हैं? बच्चे पतंग उड़ाते समय चिंता मुक्त हो जाता है। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर हमारा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दुनिया रोज बनती है। अगर आप लोग चाहते हैं चैप्टर थ्री भी हम लोगों को बताइए तो जल्दी से आप लोग कमेंट कीजिएगा। मैं वेट करता हूं कि आप लोग कब कमेंट करें, मैं कमेंट को देख के ही आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करता हूं, इसलिए बार बार मैं कहता हूं कि कमेंट करना ना भूले। हर एक स्टूडेंट से मैं कहता हूं। दुनिया रोज बनती है का प्रकाशन कब हुआ? तो बताएंगे सर उन्नीस सौ अंठानवे में दुनिया का प्रकाशन हुआ था। दुनिया रोज बनती है, ऑप्शन नंबर याद रखिएगा। पहली संग्रह, पहली काव्य संग्रह था, याद रखिएगा, पहली आलोक धन्वा का पहली काव्य संग्रह था। कौन? दुनिया रोज बनती है। ऑप्शन नंबर हमारा बी इसका राइट आंसर हो जाएगी। कविता में दुनिया का सबसे पतला कागज किसे बताया है? कविता में दुनिया का सबसे पतला कागज अगर बताया है तो वह है हमारा पतंग। कौन हो जाएगी माए? याद रखिएगा पतंग, काइट। ऑप्शन नंबर हमारा सी इसका राइट आंसर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पृथ्वी घूमती हुई कहाँ आती है? याद रखिएगा पृथ्वी घूमती हुई बच्चों के पैरों के तले आ जाती है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हमारा ए इसका राइट आंसर हो जाएगी। क्या हो जाएगी? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे आते हैं सर, बच्चों किस प्रकार उड़ान भर रहे हैं? बच्चों जो है वो किस प्रकार उड़ान भरना चाहते हैं? पतंग के साथ साथ, पतंग के साथ साथ वो बच्चे उड़ान भरना चाहते हैं। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी? सी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन जाने से पहले मेरे दोस्तों यहीं पे हमारे चैप्टर समाप्त होती है। जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मैंने सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग को यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया। अगर चैप्टर थ्री भी चाहते हैं तो जल्दी से कमेंट करें।